Hello everyone, welcome back to CooStich channel. आजकल afgani salwar का काफ़ी ट्रेंड है। बिना बेल्ट के इसकी कटिंग और स्टिचिंग सिंपल तरीके से कैसे करें, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। Belt bali afgani salwar की वीडियो मैंने पहले अपलोड की है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। ये ढाई मीटर वेलवेट का कपड़ा है। आजकल वेलवेट काफ़ी ट्रेंड में है। इसकी पहनी हुई सलवार देखने में बहुत ही अच्छी लगती है। सबसे पहले इसे डबल फोल्ड करके रखें और एक इसके ऊपर और फोल्ड कर लें और बराबर करके इसे सेट कर लें। बंद वाली साइड अपनी तरफ रखें, खुली वाली साइड दूसरी साइड रखें। इस सलवार को बिना बेल्ट के बना रहे हैं तो यहाँ पर लास्टिक के लिए आप निशान लगा लें। जितना आपका लास्टिक है उतना ही इसे निशान लगाना है। मैं सवा दो इंच पर लगा रही हूँ और इन निशान को स्केल से मिला लें। सलवार की लंबाई पैंतीस इंच है। सवा दो इंच जहाँ पर लास्टिक का निशान लगाया था वहाँ से इंची टेप रखकर पैंतीस इंच पर निशान लगाएं। यहाँ से दो इंच बुकरम का एक्स्ट्रा पोंचा स्टिच करना है तो उसमें से दो इंच लेस करके तैंतीस इंच पर निशान लगा लें। अब आधा इंच ऊपर और आधा इंच नीचे स्टिचिंग में आएगा, इसलिए चौंतीस इंच पर हमें निशान लगा लेने हैं और इन निशान को आप स्केल से मिला लें। सलवार का घेरा हिप के अकॉर्डिंग रखा जाता है। हिप का चौथा हिस्सा हुआ साढ़े ग्यारह इंच, आप इसमें पाँच इंच प्लस करें यानी कि साढ़े सोलह इंच। अगर हिप ज़्यादा है तो आप छः इंच पर भी निशान लगा सकते हैं। साढ़े सोलह इंच पर यहाँ पर अब निशान लगा लेने हैं और यहाँ से हमें आसन रखना है। आसन भी हिप का चौथा हिस्सा ही रखना है। साढ़े ग्यारह इंच पर आप निशान लगाएं। यहाँ से ढाई इंच पर आगे को बढ़ाकर निशान लगाएं। आप तीन इंच पर भी निशान लगा सकते हैं। इस साइड से दो इंच पर निशान लगाकर इसे गोलाई में इस तरीके से मिला लें। और नीचे वाली साइड अब हमें साढ़े छः इंच पौंचा तैयार रखना है। इसमें आप चाहें तो डबल यानी कि तेरह इंच पर भी निशान लगा सकते हैं, लेकिन इस सलवार में मैं ज़्यादा प्लेट्स डालना चाहती हूँ तो मैंने इसमें साढ़े सोलह इंच पर निशान लगाया है और इन निशान को आप इस तरीके से मिलाकर यहाँ से इसकी कटिंग कर लें। afgani salwar की कटिंग करना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम समय में इसकी कटिंग हो जाती है। अब नीचे वाली साइड दो इंच की हमें बुकरम जो एक्स्ट्रा निशान लगाया था, यहाँ से मैंने देखिए पंद्रह इंच की दो इंच पर कटिंग कर ली है। ये टोटल लंबाई इसकी पंद्रह इंच है और जो बुकरम है दो इंच की है। दोनों पोंचों के लिए कटिंग कर ली है और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इससे इससे प्रेस से चिपकाना है और ये जो लेस है इसका हम डिज़ाइन बनाएंगे।
सबसे पहले आप दो इंच देखिए, ये बुकरम है तो हमें छः इंच पर निशान लगाकर कपड़े की कटिंग करनी है। चार इंच बुकरम के लिए एक एक इंच जो है वो एक्स्ट्रा स्टिचिंग के लिए रखा है। अब दोनों पोंचों के लिए डबल करके इस तरीके से कपड़े को रखें और पंद्रह इंच की बुकरम की कटिंग की है तो पंद्रह इंच पर निशान लगाएं और यहाँ से इसकी कटिंग कर लें। ये दोनों पोंचों के लिए कपड़े की कटिंग कर ली है और सेंटर से इसे काट लें। अब कपड़े को आप इस तरीके से आधा इंच एक्स्ट्रा रखकर इस बुकरम को प्रेस से चिपका लें और इसे फोल्ड करें। चलिए अब इसे स्टिच कैसे करते हैं मैं आपको बताती हूँ। दोनों आसन को आप बराबर करके मिलाकर रखें और यहाँ पर आधे इंच की स्टिचिंग करते हुए डबल स्टिचिंग कर लें। ध्यान रखना है दोनों साइड आसन पर डबल स्टिचिंग करनी है। दोनों साइड स्टिचिंग कर ली है। अब यहाँ से इसे इंटरलॉक भी कर लिया है। अब इलास्टिक स्टिच करने के लिए मैं आपको सबसे आसान तरीका बताती हूँ। हम इस तरीके से फोल्ड करते हैं तो हमें कपड़ा बराबर फोल्ड करते हुए प्रॉब्लम आती है। तो आप सबसे पहले दो पॉइंट कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करें और यहाँ पर स्टिचिंग कर लें। ऐसा करने से एक तो स्टिचिंग में फिनिशिंग आएगी और इलास्टिक भी बिल्कुल बराबर सेट आता है। ये देखिए मैं आपको फोल्ड करके बताती हूँ। इस तरीके से स्टिचिंग में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आती है। अब सलवार के कपड़े को डबल फोल्ड करके रखें। ये इलास्टिक कटिंग करने का सबसे आसान तरीका है। तीन इंच यहाँ से हमें कम काटना है और डबल स्टिचिंग करके नेफे के ऊपर इस तरीके से फोल्ड करके रखें और यहाँ पर स्टिचिंग कर लें। ध्यान रखना है इलास्टिक के ऊपर स्टिचिंग नहीं करनी है। आप देख रहे होंगे हमें कपड़ा बिल्कुल भी फोल्ड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने पहले ही दो पॉइंट पर इसकी स्टिचिंग कर ली है और इस तरीके से बहुत ही आसान तरीके से स्टिचिंग होती है। अब कपड़ा अगर आपको कम लगे तो इलास्टिक को आप इस तरीके से खींचकर बराबर करके सेट करें और यहाँ से स्टिचिंग कर लें। इलास्टिक को बराबर सेट करने के लिए इस तरीके से दोनों हाथ से पकड़कर खींचें और यहाँ पर सेंटर में स्टिचिंग करें ताकि इलास्टिक जो है हिले ना। एक हाथ से आप बराबर करके इस तरीके से खींचें और स्टिचिंग कर लें। देखिए इलास्टिक को स्टिच कर लिया है। अब हमें नीचे वाली साइड पोंचे से देखिए किस तरीके से प्लेट्स को स्टिच करना है। दोनों को बराबर मिलाकर रखें। यहाँ पर छोटा कट लगाएं या आप निशान भी लगा सकते हैं। अब दोनों साइड से एक इंच या डेढ़ इंच पर निशान लगा लें। मैंने एक इंच पर दोनों साइड से निशान लगा लिया है।
अब प्लेट्स को एक एक इंच पर इस तरीके से अपनी तरफ को रखते हुए स्टिच करना है। सारी प्लेट्स को स्टिच कर लिया है। आप सबसे पहले अब इंची टेप से नाप लें। ये देखिए टोटल पंद्रह इंच पर स्टिचिंग हुई है। दूसरी साइड से भी हमें एक इंच पर निशान लगाकर अब अपनी तरफ को स्टिचिंग नहीं करनी है, दूसरी साइड को प्लेट्स को स्टिच करते जाना है। आपने देखा एक साइड की अपनी तरफ को और दूसरे पोंचे की दूसरी साइड को स्टिचिंग की है। अब इसे आप इस तरीके से उल्टा करके रखें और जो हमने बुकरम को प्रेस से चिपकाया था उसे वहाँ से आधा इंच पर रखकर इस तरीके से स्टिचिंग कर लेनी है। अब इसे आप इस तरीके से फोल्ड करें और यहाँ पर भी इसे आधा इंच फोल्ड करके यहाँ पर स्टिचिंग करनी है। अगर आपकी लेस यहाँ पर अंदर वाली तरफ से स्टिच करने की वाली है तो आप अंदर वाली तरफ से भी स्टिच कर सकते हैं, लेकिन जो मेरे पास लेस है उसे उसके ऊपर रखकर इसका डिज़ाइन बनाकर स्टिच करना है। ये देखिए इस तरीके से नीचे वाली साइड भी लेस को स्टिच करना है और दूसरी साइड ऊपर से भी स्टिच करना है। अब दूसरी साइड से भी ऊपर की तरफ एक बार और स्टिचिंग कर लें ताकि जो ये लेस है बिल्कुल बराबर सेट आए। एक पोंचे के ऊपर लेस को स्टिच कर लिया है, ऐसे ही दूसरे पोंचे के ऊपर भी लेस को स्टिच कर लिया है। अब दोनों को बराबर मिलाकर रखना है, ध्यान रखना है लेस को भी बराबर मिलाकर रखें और साढ़े छः इंच पोंचे पर निशान लगा लें। लेकिन यहाँ पर हम बिल्कुल सीधी सिलाई की स्टिचिंग करेंगे क्योंकि जो नॉर्मल सलवार है उसमें थोड़ा तिरछी स्टिचिंग की जाती है। इसमें हम बिल्कुल बराबर सीधी स्टिचिंग करेंगे और आधे इंच पर स्टिचिंग करते हुए दोनों साइड से पोंचों को स्टिच कर लेंगे।
आप देख रहे होंगे लेस बिल्कुल बराबर सेट आई है। मैं आपको इसे पहनकर दिखाती हूँ। पहनी हुई देखने में ये काफ़ी अच्छी लगती है और इस सलवार का काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड है। अगर आपको ये बिना बेल्ट की afgani salwar बनाने की वीडियो अच्छी लगे तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। लाइक करें, शेयर करें। जो मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।